अभी मैं मौजूद हूँ, यह अनुराग यादव का गांव है और मैं आपको बताना चाहता हूँ अनुराग यादव के जो आरोपी हैं, जो जिनको पुलिस ने जेल भेजा था, उनके यहाँ कल राजस्व विभाग की टीम पैमाइश कर रही थी कि यह ज़मीन कैसा है, जिसमें यहाँ के जो प्रधान हैं कुछ एसडीएम से कहा सुनी कर लिए थे, लेकिन पुलिस के हिसाब से जो यहाँ के प्रधान हैं एचएस है, मतलब स्टेट सीटर है। अब गांव के ही लोग से मैं जानना चाहता हूँ कि इनका क्या राय है और प्रधान कैसे हैं और जो आ, अनुराग यादव को मौत के घाट उतारा है उसके ऊपर कैसी कार्रवाई होनी चाहिए और अभी तक पुलिस क्या कार्रवाई की। क्या नाम भैया आपका?
इमरान हमारा नाम है।
इमरान भैया, ये बताइए आप, कल राजस्व विभाग की पैमाइश कर रही थी चारों तरफ तो उसके बाद प्रधान का और एसडीएम साहब से कुछ कहा सुनी हो गया हो, ऐसा होना चाहिए नहीं?
जी, नहीं ऐसा तो नहीं कुछ हुआ था। एसडीएम यहाँ जब डीएम साहब भेजे थे उनको जो है यहाँ नापने के लिए, सिर्फ उनका जो है जहाँ विवाद हुआ था तो वही चीज़ उनको करना चाहिए ना।
हम्म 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 हम्म, जी।
तो वो पूरा गांव जो है नपवा रहे थे तहसीलदार साहब से, तो प्रधान साहब गुस्सा नहीं होंगे?
हम्म हम्म हम्म
प्रधान साहब को गुस्सा इसलिए आया कि जब वहाँ प्रधान साहब थे उस टाइम, जिस टाइम वो बोले कि डीएम साहब के मतलब वहाँ जाइए ऐसे ऐसे करवाइए, तो यहाँ आके एसडीएम साहब आए नहीं, तहसीलदार साहब आके पूरा मतलब वहाँ से यहाँ तक नपवा रहे थे बस्ती, तो पूरा गांव मतलब नपवा रहे थे।
हम्म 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 हम्म
तो यही चीज़ लेके हुए तो प्रधान साहब गुस्सा हो गए कि ऐसा क्यों हो रहा है कि मतलब यहाँ नपवाना चाहिए ना, जब हम हमारे साथ मतलब हमारे सामने बात हुई थी डीएम साहब से, तो यहाँ नपवाना चाहिए पूरा, उनका कितना आबादी हड़पे हैं, कितना कैसे कैसे, तो वही सब लेकर जो है बात में गुस्सा थोड़ा हो गए थे मेरे भैया।
हम्म हम्म हम्म, ये बताइए, प्रधान जी लगातार अनुराग के परिवारों के बीच में खड़े हैं, आरोपी के घर बुलडोजर चलवाने की बात कर रहे हैं, क्या प्रधान जी के तरफ बुलडोजर चल जाएगा कि नहीं वहाँ?
तो हम लोग भी चाहते हैं कि बुलडोजर चले वहाँ।
हम्म आप लोग भी चाहते हैं।
प्रधान प्रधान भैया जो है चाहते हैं वहाँ बुलडोजर चले, और हम लोग भी पूरे गांव के लोग भी चाहते हैं कि वहाँ बुलडोजर चले।
हम्म हम्म
ऐसे हत्यारों का यहाँ मेरे गांव में कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ मेरे गांव में कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
जो मासूम बच्चों का ऐसे गला काट दे उसका कोई ज़रूरत नहीं।
अच्छा ये बताइए, जब यह घटना हुई तब आप कहाँ थे, जब आए थे मौके पर देखने?
हम नहीं आए थे, हम तो हम देखो पेड़ काटते हैं, हम सीधी अपना बता रहे हैं हम सरकारी पेड़ काटते हैं, हम वहाँ थे,
हम्म हम्म हम्म। अच्छा ये बताइए, चलिए जब घटना हुई तो आप बाद में आए थे कि नहीं यहाँ पर?
बाद में आज ही आ रहे हैं
अच्छा, तो ये बताइए आप जो जिस तरीके से पैमाइश हो रही है, आप कह रहे हैं बुलडोजर चल जाना चाहिए, जो आरोपी है उसके साथ कैसी कार्रवाई होनी चाहिए?
जी। उसके साथ तो यही कार्रवाई होना चाहिए, उम्र कैद, नहीं तो फिर सीधा मतलब इनकाउंटर होना चाहिए जी।
एनकाउंटर हो जाना चाहिए। हम्म। योगी बाबा का बुलडोजर बहुत तेज से गरजता है, ये तो आप सुनते होंगे, यहाँ गरजा नहीं अभी तक।
हाँ हाँ, ये तो बहुत बार बहुत बार हम सुने हैं और चला भी है, यहाँ क्यों नहीं चला वही देख रहे हैं।
हम्म। हम्म। यहाँ चलेगा नहीं, आपको क्या लगता है?
यहाँ चलना चाहिए, यहाँ तो सबसे ज़्यादा मतलब ये बहुत बेकार, बहुत बेकार घटना है।
हम्म। जरूरी है। हम्म।
ऐसे किसी का, अरे यार बच्चा था वो, बच्चा था, एक बार में साला जो है इतने जल्दी ऐसे किसी को नहीं करना चाहिए, किसी को नहीं करना चाहिए भाई।
हम्म। अनुराग से मिलते जुलते कैसा बातचीत करता?
अनुराग को हम एक बार ऐसे हंसी में बोल दिए थे, क्या छोटू क्या हाल है, तो बोला कि हमें छोटू क्यों बोले तुम?
हम्म।
हम बोले चलो ठीक है, हम आपको भैया बोल रहे हैं।
हम्म। तो अनुराग अच्छा लड़का था।
हंसने, बहुत अच्छा लड़का था वो, किसी को अपने जोड़ी पाड़ी को रेडी नहीं मारता था, इतना अच्छा लड़का था, बहुत अच्छा लड़का था।
हम्म। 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 लेकिन अनुराग के साथ जो घटना हुई बहुत बुरा हो गया।
बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा हुआ,
हम्म। ऐसे लोगों के घर पे तत्काल बुलडोजर एनकाउंटर हो जाना चाहिए।
एकदम एकदम। ऐसा जो है ये लोग यहाँ रहते भी नहीं थे, कभी कदार आते थे, तो यही सब मतलब इन सब से झगड़ा के चाहें।
हम्म। लेकिन जो लेकिन इसमें बताइए जो घटना को अंजाम दिया है उसका भाई एक छोटा दरोगा था, उसका बाप रिटायर होके आया था, पिताजी बहुत पैसा था ना,
बहुत पैसा था, बहुत पैसा था इन लोगों के पास।
हम्म।
और दरोगा जो था वो जो है भाई इन लोग से बोला होगा कि तुम लोग जो करोगे तो हम हम हैं देख लेंगे, ऐसा कुछ बोला होगा तभी नहीं ऐसा हुआ।
हम्म। हम हैं देख लेंगे, हम्म। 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 अच्छा ये बताइए इमरान, आप मुस्लिम हो यादव हो, तब पर भी इतना लगाव क्यों?
देखो मुस्लिम यादव सिख ईसाई से कुछ नहीं होता है, दिल से कुछ होता है सबसे।
हम्म। हम्म। आप भी चाहते कि आरोपी घर बुलडोजर चले।
और क्या, हमारे पास हमारे पास कुछ है नहीं, एक बिस्सा ज़मीन भी नहीं है, लेकिन हम पूरे दिल से कहते हैं कि ऐसे आदमी को इस कबीरुद्दीनपुर गांव में क्या भारत में रहने का अधिकार नहीं है किसी को।
हम्म। और इस गांव रहने कोई हम्म। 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 तुरंत योगी जी को एक्शन लेके इनकाउंटर कर देना चाहिए।
और क्या, ऐसी भाई मेरी सलाह है और आप लोग जो चाहो वो करो।
अच्छा ये बताइए, आप पहली बार ऐसी घटना सुने होंगे ना, ग- गर्दन धड़ अलग एक बार में काट दिए।
पहली बार हम ही नहीं, सुनिए पहले हमारी बात, हम ही नहीं सब लोग ये घटना पहली बार 16 साल का उम्र का लड़का एक बार में कोई जो है ऐसी घटना कभी नहीं हुई थी। हम पेपर रोज़ पढ़ते हैं, जाके सुबह में चाय पीने जाते हैं, पेपर पढ़ते हैं, ऐसी घटना कभी हमारी उम्र।
अनुराग की छोटी बहन भी अ, खिलाड़ी है, वो भी खेल जा प्रतियोगिता में जाती है।
बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। वो भी अनुराग भी बहुत अच्छा था, मेडल जीत के लाया था। जगदीश नारायण राय मंत्री वो आशीर्वाद दिए थे कि मेरे गांव का लड़का बहुत अच्छा काम कर रहा है जो है। और ये लोग को क्या हुआ क्या नहीं, साला बुलडोजर चलना चाहिए।
लेकिन आप चाहते हैं कि बुलडोजर चलना चाहिए। क्या नाम आप बताएं अपने?
इमरान।
तो चलिए, यह इमरान थे। इमरान का सीधा सीधा कहना है कि जिस तरीके से अनुराग के साथ उन लोगों ने घटना को अंजाम दिया, उसी तरीके से योगी बाबा भी उनके ऊपर कार्रवाई करे और उनका बुलडोजर कमरुद्दीन गांव में आरोपी के घर पे गरजे।
चले।
इस तरीके के गांव वालों का कयास है। अब तो देखना ही है कि कब बाबा का बुलडोजर यहाँ आता है, कब आरोपी के घर पर चलता है, ये तो समय ही बताएगा। ऐसे ही आप देखते रहिए AZAD VIP NEWS को। जय हिंद।